नमस्कार दोस्तों आज हम डिस्स करेंगे जोवा IT का पेपर जिसका की पोस्ट कोड था 1000 और या पेपर कंड़क्ट करवाये गए था HPSC द्वारा 9 उक्तूबर 2022 को इवनिंग शिप्ट में तो इस पेपर का हम जीके वाला सेक्टन डिसक्स करेंगे काफी इंपोर्टन कोश्टन इसमें जीके के पूछे गए थे फिरनस वीडी के अंतक बने रहे हैं तो चली वीडी को शुरू करते हैं हच पी जीके से हम स्टार्ट करते हैं कोश्टन नमबर 49 स्यूल इस ट्रिविटरी ओफ विश रिवर ओफ हिमाचल पर देस की किस नदी की साहिक नदी है तो स्यूल जो है यह साहिक नदी है रावी नदी की आप्शन नमबर A राइट आंसर होगा नेक्स कॉश्टन पूछा गया था हिमाचल पर देस की सबसे बड़ी और प्राकरितिक जील कौन सी है तो बो जील है गोविन सागर जील आप्शन नमबर A इस दा राइट अंसर नेक्स कॉश्टन सुजानपूर सब डिवीजन is a part of which district of हिमाचल पर देस सुजानपूर उपखंड हिमाचल पर देस के किस जीले का भाग है यह हमीरपूर जीले का आप्शन नमबर B इस दा राइट अंसर नागनी फियर इस अलिवरेटर इन विच डिस्टिक आप हिमाचल पर देस के किस जीले में मनाया जाता है तो नागनी मेला मनाया जाता है कांगडा डिस्टिक में आप्शन नमबर A is the right answer नेक्सक्ट कोष्ट्चन लो सर फेस्टिवल इस अलिवरेटर इन विच डिस्टिक आप हिमाचल पर देस के कौन से जीले में मनाया जाता है पर देस्टिक में आप्शन नमबर C राइट आणसर पिन वैली नैशनल फार्क is located in which district of हिमाचल परदेश पिन घाटी रास्टी उधियान हिमाचल परदेश के किस जिले में सित है पिन घाटी रास्टी उधियान सित है लाहॉल स्पिती डिस्टिक में option number D is the right answer next question गुलेर प्रिंसली स्टेट वास फांड़ड वाई repeated question है morning shift में ये question पूछा गया था गुलेर आसी राजी किस ने की थी तो ये की थी हरी चंद ने option number A is the right answer next question देखी पंच वक्तार टेंपल is located at which place in हिमाचल परदेश पंच वक्तार मंदीर हिमाचल परदेश के किस थान पर सीत है पंच वक्तार मंदीर सीत है मंदी डिस्टिक में option number D is the right answer next पूछा गया है the old name of नालागड बास नालागड का पुराना नाम क्या है नालागड का पुराना नाम था हिंदूर option number A right answer अगे next question पूछा गया था धामी फायरिंग टैजर्टी तुक प्लेस इन विच यर धामी अगनी कांड किस वर्स में हुआ धामी अगनी कांड हुआ था 1939 में option number D right answer होगा next question पूछा गया था हिमालेयन रियास्ती प्रज़र मंदल was founded in which year हिमालेयन रियास्ती प्रज़र मंदल की स्थापना किस वर्स में हुई थी तो हिमालेयन रियास्ती प्रज़र मंदल की स्थापना हुई थी 1939 में option number A is the right answer next question यह आपर पूछा गया है which is the executing agency of पारवती second hydroelectric project पारवती 2 पन विजली प्रियुजना की कारियन रियन संस्था कौन सी है तो उसकी कारियन रियन संस्था है NHPC option number A is the right answer next question HRTC came into existence in which year HRTC किस वर्स अस्तित्व में आई 1974 में option number D right answer next question पूछा गया है नौला is a folk dance of which valley of हिमाचल प्रदेश नौला हिमाचल प्रदेश की किस गाटी का लोक ने रिते है तो ये लोक ने रिते है चमबागाटी का D option is the right answer next question यहाँ पर history section का देखिए who among the following was a lexicographer निमन मैं से कौन एक कोशकार था तो इनमें से अमर शिंग right answer होगा option number C next question founder of Nanda University वाज यह थोड़ा सा typical question है यहाँ पर अगर नालंदा उनिवस्टी होता तो इसका founder थे कुमार गुप्त तो इस question को हम pending रखते हैं answer की के आने तक next देखिए who among us the following brothers of औरंग जेब was condemned to death औरंग जेब के निमन मैं से किस भाई को मृति दंड दिया गया था औरंग जेब ने मृति दंड दिया था दूसरा सिकंदर कहा था तो दूसरा सिकंदर कहा था अलाउदिन खिलजी ने option number A right answer होगा next question who among the following gave a detailed account और नालंदा इनिवस्टी निमन मैं से किस ने नालंदा बिशेब इदालिय की बिश्तरित जानकारी प्रदान की थी तो ये जानकारी प्रदान की थी हुए इंसांग ने option number A right answer होगा next question who among the early nationalists worked in England to mobilize public opinion in favor of the Indian national movement निमन मैं से किस प्रारंबिक राष्ट बदी ने बारती राष्टी अंदोलन के पक्ष्ट में जन समर्थन जुटाने के लिए इंगलेंड में कारे किया ये किये था दादा बाई नौरो जी ने option number D is the right answer आगे next question देखिए who was the vice rai of India at the time of जलिये वाला बाग मासक जलिये वाला बाग हत्यकांड के समें बाद के vice rai कौन थे तो समें बाद के vice rai थे Lord James Ford option number C is the right answer next question who is the first law officer of government of India बारा सरकार का प्रथम बिदी अधिकारी कौन होता है तो बहुता है attorney general of India option number C right answer next question the basic structure doctrine was enunciated by the supreme court during the सर्वोच नियले दोरा बुनियादी धांचा सिदान किस वाद के दोरा ने प्रतिपादित किया गया था ये किया गया था केश्वालन भारतिबाद option number C is the right answer next question president can dissolve the लोगसभा on the राश्टपती किस की सिफारिष पर लोगसभा को भंग कर सकते हैं तो राश्टपती लोगसभा को भंग कर सकते हैं परधान मंत्री की सिफारिष पर advice of the prime minister option number A is the right answer next question which amendment of the constitution of India limits the number of ministers बारती सम्मिदान का कौन सा शंसोधन मंत्री की संगय की सिमा निर्दारत करता है तो वो वाला सम्मिदान संसोधन है 91st canva सम्मिदान संसोधन option number D right answer होगा next question which state is called the rice bowl of India भारत के किस राज्जे को चावल का कटोरा कहा जाता है तो वो राज्जे है आंद्रप्रदेश जिसे चावल का कटोरा कहा जाता है C option right answer next question who signature appears on 10 rupees currency note 10 rupees के currency note पर किस के हस्ताक्षर होते हैं तो 10 rupees के currency note पर हस्ताक्षर होते हैं governor of RBI RBI के governor के option number B right answer next question the rational of public distribution system PDS का मूलाधार जो है मूले नियंतित करना मूले में उताच अड़ा को कम करना आवश्यक बस्तों का समान बितरण सुनेश्चित करना तो D option यह सभी right answer हो वाइसमे next question India's largest run over river बात की सबसे बड़ी बहने वाली नदी कौन सी है तो वो नदी है गंगा नदी option number A right answer next question which sea port is in Gulf of Kach कच की खाड़ी में कौन सा बंदरगा है कच की खाड़ी में बंदरगा है कांडला बंदरगा C option is the right answer next देखिए the first electric train of India was run between भारत की प्रतम बिद्दू ट्रेल गाड़ी किसके मद्दे चली थी तो ये चली थी कल्यान और पुने के मद्दी option number C right answer next question the principal Cashew Processing Center of India is in भारत का मुखे काजू प्रसंक्षन के अंदर कहाँ पसीत है ये स्थित है क्यों लोग केरल में option number D right answer होगा next देखिए which state has the largest coastline in India भारत में किस राजी की सबसे लंबी ताटरेका है तो बो राज है गुजरात A option right answer next question the wind system in the equatorial area is known as विशुवतिक शेत्रों में पवन प्रणाली किस रूब में जानी जाती है तो ये जानी जाती है trades के रूब में ब्यापारिक हावाएं option number B right answer next question sickle cell anemia is दातर कोशी का रक्तता क्या है sickle cell anemia is genetic disorder है अनुवंशिक बिकार option number A right answer next question the green fodder plants for animal which are used in winter are शीत रुटु में जानबरों के चारे के रूब में उप्यों की जाने वाले हरे चारे बाले पौदे कौन से हैं वो हैं option number D right answer next question who among the following laid down the foundation of nuclear science in the country देश में नाव की बिग्यान की नीव नीवन में से किस ने रखी थी नाव की बिग्यान की नीव देश में रखी थी होमी जे बाबा यानिकि होमी जहांगीर बाबा option number B right answer next question which is used as magnifying glass कौन सा अवर्दक lens के रूम में उप्योग किया जाता है अवर्दक lens के रूम में उप्योग किया जाता है converging lens converging lens को convex lens भी कहा जाता है तो C option है आपर right answer होगा अब इसारी lens next question sea water is saltier than rain water because smudri जल बरसा जल से ज्यादा खा रहा होता है क्योंकि क्योंकि नदियां भूमी से नमक भाका ले जाती है और उसे सुमुदर में छोड़ती है option number B इसमें right answer होगा next question which country holds the G20 presidency in 2022 2022 में G20 के देख्षता करने वाला देश कौन सा है वो है Indonesia C option right answer next question India recently signed a memorandum of understanding with which country on wide diversity conservation जै भी विद्दा स्रंक्षन पर भारत ने हाल ही में किस देश के साथ समझाता ग्यापने पर स्ताक्षर किये तो ये स्ताक्षर किये है भारत ने अभी नेपाल के साथ B option right answer next question which Indian state union territory has recently inaugurated the राजीव गांधी rural olympic games किस भारती राजी या केंदर शाशीद प्रदेश ने हाल ही में राजीव गांधी ग्रामिन olympic खेलनों का दुगाटन किया तो ये दुगाटन किया है राजिस्थान में option number B यहां पर right answer होगा next question who has recently become first Indian player to have played hundred matches each in all three formats of the game हाल ही में कौन सा प्रत्म भारती खेलाडी बना जिसने खेल के सभी तीनों फार्मटों में परतेक में 100 मैच खेले हैं तो वो के लिए खेलाडी हैं बिराट कोली be optional right answer next question the 300 meter long अटल ब्रीज फॉर paddy strength and cyclist has been recently inaugurated in which city पद्यात्री और cycle सवारों के लिए 300 meter लंबे अटल ब्रीज का हाल ही में कि शहर में अदुगाटन किया गया तो इस ब्रीज का भी हाल ही में अटल ब्रीज का दुगाटन किया गया है एहमदाबाद गुजरात में option number A right answer next यहांपर देखें English section synonym of repercussion is यहांपर repercussion का synonym पूचा गया है तो उसका synonym होगा consequence B option next antonym of land is land का antonym होगा वहरो option number D right answer next one word substitution for two cause troops etc. to spread out in readiness for battle तो इसके लिए one word जो होगा वहगा deploy option number C right answer next question the title of भारत रतन वाज conferred dash him at a colorful ceremony तो यहांपर on यहांपर आएगा option number D यहांपर right answer होगा next question meaning of the idiom to give chapter and verse for a thing is तो यह जो idiom दी गई है इसका meaning क्या होगा इसका meaning होगा to produce the proof of something option number A right answer होगा next यहांपर हिंदी section देखिए अजाद सत्रु में समास अजाद सत्रु में समास है बहु बिरी समास D option right answer अंबित का संदी विशेद क्या होगा अंबित का संदी विशेद होगा A plus with option number C आगे पूछागे है खून का विशेशन क्या है तो खून का विशेशन खूनी option number C right answer next पूछागे है अकल मंद में प्रत्य तो अकल मंद में प्रत्य हैं मंद प्रत्य C option is the right answer next पूछागे है लुहार का प्राइबाची शवद तो इस question में थोड़ा सा doubt है से हम पेंड़ने रखते answer की गाने तक अगर आपको इस question का answer पता हो तो परीज भी जरूर शेयर करें बाकी देखते हैं क्या answer इसका निकलता है लुहार का प्राइबाची तो इसी के साथ फ्रेंस आज की वीडियो वसी हैं तक अभी हमने जुआ IT post code 1000 एक हजार इसका post code था उसका हमने जल्दी ही मिलेंगे नेक्स वीडियो के साथ अफ्ता के लिए जैहिं थेंक्यू फॉर वाचिंग पेशेंचली